तमिलाडू में हमेशा से ही OBC जात्यू की सरकार रही है और तमिलाडू के समाजिक नए मोडल की हमेशा तारीब भीकी जाती है लेकिन ये सोशल जस्टिस मोडल भी जाती की बिमारी का पूरी तरह से इलाज करने में काम्याब नहीं हो सका तमिलाडू में जातिवाद पर एक चुकाने वाले रिपोर्ट सामने आई है रिसर्च रिपोर्ट के मुताबिक तमिलाडू के करीब 30 फीस दी स्कूलों में अभी भी दली छात्रों के साथ किसी ना किसी तरह का जातिवाद होता है जी हाँ, तमिलाडू के स्कूलों में आज भी दली छात्रों को जाती वाद का सामना करना पड़ता है तमिलाडू छुआ छुट मिटाओ मोचा की ओर से जारी किये गए रिसर्च में ये चोकाने वाले आकड़े सामने आई है रिपोर्ट के मताबिक इन स्कूलों में दली छात्रों से टोईलेट साफ कराने जैसे अपराद से लेकर मिड़े मील सर्व करते वक्त अलग लाइन में बैठाना, खेलने और लैब में प्रैक्टिस के लिए समय देने में भी अलग अलग तरह का भीदभाव करना और ये ऐसे अपराद खुलयाम वहां हो रहे हैं कुछ स्कूलों में तो ये भी सामने आया कि दली छात्रों को अपनी पहचान के लिए कलाई में किसी तरह का धागा या गले में चेन वगएरा पहननी पड़ती है उसके बाद ये सर्वे किया गया था इसमें 36 जिलों के 441 स्कूलों में 641 दली चात्रों से पूछा गया कि क्या उन्हें अपने स्कूल में किसी भी तरह का जाती वाद जहिलना पड़ता है 441 चात्रों में से 156 चात्रों निये सुईकारा कि हाँ उनके स्कूल में उनके साथ टीचर और सह पार्टी यानि उनके क्लासमेट्स जातिगत भिवाव करते हैं रामनापुरम, कड्डोलर, तिरुवनामलाई, तनकाशी, डिनिगुल जैसे 25 जिलों में चात्रों के बीच जात्य जड़ब के मामले सामने आए यानि टकराव हुआ है दलिच चात्रों पर हमले हुए हैं 15 स्कूलों में दलिच चात्रों की बाकाइदा ड्यूटी लगाई गई है कि स्कूल के टोईलेट उन्हें साफ करने हैं अब जरा सोचिए उस बच्चे के दिलो दिमाग पर इसका कैसा असर होता होगा जो घर से गया तो पढ़ने के लिए है लेकिन क्लास्रूम में उसका टीचर उसका नाम और उसकी जाती का नाम लेकर बोलता है कि जाओ टोईलेट साफ करो कैसे उसकी ही क्लास के चात्रू से हीन भावना से देखते होंगे मुमकिन है कि इन सबसे परेशान होकर वो अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़ दे और उसका भविश्य हमेशा के लिए खराब हो जाए आप अंदासा लगा सकते हैं कि कैसे दले चात्रों का भविश्य खराब करने की हर मुमकिन साजिश रची जाती है यूं तो हमारे देश में 26 जनवरी 1950 को समिधान लागू होते ही आर्टिकल 17 के तहत छुआ छूट को कानूनी तोर पर खत्म कर दिया गया था लेकिन उंच नीच के भवना आज भी जातीवादी लोगों के दिलो दिमाग में बदस्तूर चारी है इस रिपोर्ट में ये भी खुलासा हुआ कि 33 स्कूलों में तो बकाइदा दले चात्रों को अपनी जातीए पैचान दिखाने वाले कलाई पर धागे मानने पड़ते हैं उन्हें गले में कोई चेन लगानी पड़ती है ये जातीगत पैचान के जो धागे हैं ये कितनी बड़ी विडमना है ये किश्वी शताबदी में जब हम कहते हैं कि हमारा देश विश्व गुरू बनने के ओर बढ़ रहा है हम चांद पर जा रहे हैं मंगल मिशन बेच रहे हैं तब इसी देश में दलित चात्रों के साथ ऐसा सलूक किया जा रहा है पेश्वाई राज में आप जानते हैं जब दुष्ट पेश्वाओं का राज था तो दलितों के गले में हांडी और कमर पर जाड़ू बांदा जाता था लेकिन अभी कई रूपों में ये भीदभाव हो रहा है इस रिपोर्ट के मताबिक 19 स्कू हुए हुए गलास से पानी नहीं पी सकते उस बतन में पानी नहीं पी सकते यानि जैसे बाबा साब दुक्रम बेटकर को एक शताबदी पहले स्कूल में भेदभाव सैना पड़ता था आज एक सदी बीत जाने के बाद भी वैसा ही वैवहार दलित छात्रों से तमिलाडू मे हो रहा है कि शएरों के मुकाबले गाओं के स्कूलों में ज्यादा जाती बाद होता है रिसरच में यह सामने आया कि जो गाओं में स्कूल है वहाँ जाती बाद के जी रहा है मोर्चे ने अपनी ये रिपोर्ट जस्टिस चन्रू कमेटी की सामने पेश की है ये वही कमेटी है जिसको सेक्षनिक संस्थाओं में जातिकत भिद्वाओं के मामलों पर एक रिपोर्ट बनानी है ये रिपोर्ट तमिलाडू सरकार की सामने रखी जाएगी फिलाल वहां के सिक्षा विभाग ने कहा है कि हम इसे गंभीरता से ले रहे हैं और इस साल समानता की थीम पर स्कूलों में आर्ट फेस्टिवल आयुजित करवा रही हैं ऐसे फेस्टिवल से अगर जातिवाद दूर होना होता तो कब का होच का होता अगर समझाने से पढ़ाने से और सिखाने से भी हिंडू जातिया दलितों के साथ जातिवाद करना बंद नहीं करती तो जरूरत है कि उन पर कानून का सक्त डंडा चलाये जाए ऐसे छातरों को स्कूल से निकाल देना चाहिए जो स्कूल में जातिवाद करते हैं और ऐसे टीछर्स को तुरंतनोंक्री से बरखास्त कर CSTX की तहत गिरफ़तार कर जेल में डाल देना चाहिए जो दलिच छात्रों से टोइलेट साफ कराते हैं, उनके साथ जातिकत भिर्भाव करते हैं और उन्हें कलाई पर जातिये धागे बांगने के लिए मजबूर करते हैं ऐसे लोग समाज के लिए हानिकारक होते हैं और उन्हें खुले में नहीं छोड़ना चाहिए ऐसे लोगों का सही ठिकाना सिर्फ और सिर्फ जेल ही होता है इस रिपोर्ट ने तमिलाडू की स्टालिन सरकार पर भी गंभीर सावाल खड़े कर दिये हैं दर्विड मोडल के सहारे सामाजिक नैकि जिस इमारत को खड़ा किया जा रहा है क्या उसकी नेव पे दलितों को यूँ ही कुर्बान किया जाता रहेगा तमिलाडू सरकार को इसका जवाब भी जरूर देना चाहिए और सरकारी स्कूलों में जातिकत भीरभाव पर तुरंत एक्षन लेना चाहिए इस बारे में आपकी क्या राय है ये जो खबर हमने आपको बताईए उस पर आपका क्या सोचना है कमेंट करके जरूर लिखें आपसे अपील है वीडियो को शेर करें क्योंकि मनु मीडिया के लोग ऐसी खबरे नहीं करते आपका अपना बहुजिन मीडिया दा न्यूस वीक आपको जरूरी मसलों पर आप तक रिपोर्टिंग और खबरे पहुचाता इसलिए आप यह हमारे प्रमोर्टर्स हैं आपसे अपील है कि वीडियो को शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूलें वीडियो के अंत में आपसे एक छोटी सी अपील साथ ही अगर आपको दन्यूस्बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यू ही अंबिट करवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहें इस क्यू आर कोड को स्कैन करें और न्यूस्बीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशी भेजें क्यू आर कोड के अलावा आप यूपी आई की जरिये भी मदद कर सकते हैं आप हमारी यूपी आई डी न्यूस्बीक एट दे रेट यस बैंक पर भी मदद भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं खाते का नाम है न्यूस्बीक फाउंडेशन अकाउंट नमबर है 0-2-3-5-8-7-0-0-0-0-0-6-4-0 आई-फसी कोड है यस-बी-00-0-2-3-5 बैंक का नाम यस-बैंक है और ब्रांच है नहरू पैलेस देली आप डोनेशन के एवेज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें टाइप करें डोनेशन स्पेस अपका नाम और हमें 8595794224 पर वाट्सेप करें